हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो बहनों, अगर आप लोगों को भी पोषण ट्रैकर ऐप में लाभार्थियों का नाम जोड़ते समय उजाला हो जा रहा है या आपका जो वहाँ पे बैकग्राउंड है वहाँ पे पूरा वाइट वाइट दिखने लगता है और कई anganbadi सेविका बहनों का वहाँ पे सिर्फ सबमिट वाला ही ऑप्शन जो है वो देखने को मिल रहा है, तो अगर आप लोगों को भी इस प्रकार की समस्या आ रही है तो इस समस्या को आप लोग कैसे ठीक करेंगे, poshan Tracker ऐप में क्या करेंगे कि आप लोगों की ये जो समस्या है वो बिल्कुल ही ठीक हो जाए। तो आज इसी के रिगार्डिंग आप सभी लोगों को इसके बारे में जानकारी देने वाले हैं ताकि आप लोग आसानी से जो है लाभार्थियों का न्यू registration कर सकें। तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है। आप लोग वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए वीडियो को बिना देरी किए शुरू करते हैं। देखिए बहनों, सबसे पहले आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप पे अगर इस प्रकार से ओपन करके लाभार्थियों का न्यू registration करने के लिए जाएंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे लाभार्थी का न्यू registration करने के लिए ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पे मान लीजिए किसी एक कैटेगरी को ओपन कर रहा हूँ, जैसे कि प्रेग्नेंट वुमेन। प्रेग्नेंट वुमेन की कैटेगरी को ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं, अभी सिर्फ हमने यहाँ पे कैटेगरी ही ओपन किया है तो यहाँ पे पूरा वाइट वाइट जो है वो आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार की जो समस्या है पोषण ट्रैकर ऐप पे बार बार आ रही है। यहाँ पे हम लोग क्लिक कर रहे हैं तो पोषण ट्रैकर ऐप जो है हमारा बैक हो जा रहा है। तो इसको कैसे हम लोग ठीक करेंगे? देखिए, चूँकि ये समस्या जो है वो कई दिनों से चल रही है अभी पोषण ट्रैकर ऐप में, हमने इसके रिगार्डिंग जो है कई सारी वीडियोज़ में भी इसकी जानकारी दी है कि कैसे क्या क्या करना होगा कि आपकी जो समस्या है वो ठीक हो जाएगी। हालांकि वो काम करने के बाद समस्या ठीक हो जा रही है, फिर उसके बाद जो है वो समस्या आप लोगों को देखने को मिल जा रही है। ठीक है, जैसे कि हम यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरी में आ जाते हैं, यहाँ पे प्रेगनेंट वुमेन की कैटेगरी को ओपन करते हैं और यहाँ पे न्यू registration वाला जो ऑप्शन है इस प्रकार से ओपन करने के बाद देख सकते हैं फिर से यहाँ पे जो है वाइट वाइट जो ऑप्शन है वो देखने को मिल रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे कि पोषण ट्रैकर ऐप से हम लोग बाहर आ जाएंगे। इस प्रकार से हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप से बाहर निकल जाएंगे। निकल जाने के बाद आप लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे जो आप लोगों का पोषण ट्रैकर ऐप जो यहाँ पे इंस्टॉल किया गया है, आपको यहाँ पे 2 से 3 सेकंड के लिए होल्ड करके रखना है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे 2 से 3 सेकंड के लिए होल्ड करके रखेंगे तो इस प्रकार से आप लोगों को एक आई बटन का जो ऑप्शन है वो देखने को मिलेगा। यहाँ पे लिखा हुआ आएगा ऐप इन्फॉर्मेशन, तो आपको सिंपली इसी ऐप इन्फॉर्मेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे स्टोरेज एंड कैशे का जो ऑप्शन है उसको यहाँ पे ढूंढेंगे कि कहाँ पे है। आप लोग नीचे ऊपर यहाँ पे स्क्रॉल करके देख सकते हैं कि स्टोरेज एंड कैचे का ऑप्शन कहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे स्टोरेज एंड कैचे का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। आप लोग यहाँ पे इसके एरो पे क्लिक करेंगे एरो पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप पे जो काम करते हैं उसका जो स्टोरेज होता है वो भरने लगता है, जिसके कारण आप लोगों को इस प्रकार की समस्या हो सकती है। तो आप लोगों को यहाँ पे क्या करना होगा कि आप लोगों को पोषण ट्रैकर ऐप का जो स्टोरेज है उसको खाली करना होगा। खाली कैसे करना होगा तो नीचे यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे लिखा हुआ है स्टोरेज। आप लोगों को यहाँ पे स्टोरेज पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग स्टोरेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये बताएगा डिलीट ऐप डाटा। तो आपको यहाँ पे घबराना नहीं है, ये जो डाटा है वो आपका सर्वर पे अपलोड हो चुका है, तो उससे आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आप लोग स्टोरेज को क्लियर करेंगे तो आपका पोषण ट्रैकर ऐप से कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा। जो सिर्फ इसका स्टोरेज है, जो स्टोरेज होता है वही यहाँ पे डिलीट होगा। तो इसमें आप लोगों को घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। आप लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे ओके वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है आप लोग सिंपली ओके वाले पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो जैसे ही ओके वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो यूज़र डाटा कैचे टोटल जो है यहाँ पे आप लोगों का जीरो दिखाने लगेगा, ठीक है। यानी कि कुछ MB आप लोगों का यहाँ पे जो स्टोरेज यहाँ पे भरा हुआ था वो स्टोरेज यहाँ से क्लियर हो जाएगा, खाली हो जाएगा। तब आप लोग आसानी से जो है पोषण ट्रैकर ऐप पे जो लाभार्थियों का new registration है वो आसानी से कर पाएंगे। यहाँ से मैं क्या कर रहा हूँ, इसको बैक कर ले रहा हूँ। और बैक करने के बाद क्या करेंगे, हम लोग poshan Tracker ऐप को फिर से हम लोग ओपन करेंगे। इस प्रकार से जो स्टेप आप लोगों को बताया जा रहा है इस प्रकार से आप लोग करेंगे तभी जो है आप लोग यहाँ पे लाभार्थियों का न्यू registration कर पाएंगे। देखिए ये प्रॉब्लम जो है वो काफ़ी दिनों से चल रही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग anganbadi वर्कर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे डन करेंगे। तो उसके बाद यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर और एमपिन यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे सिंपली लॉगिन कर जाएंगे। चलिए हम यहाँ पे लॉगिन करके दिखा देते हैं। हमने यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एमपिन डाल लिया है। डालने के बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो है यहाँ पे आसानी से पोषण ट्रैकर ऐप में लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद अब चलिए मैं आपको वहाँ पे जो न्यू लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन वाला ऑप्शन है उसको ओपन करके दिखाता हूँ। लाभार्थियों का जो new registration वाला ऑप्शन है वो ओपन हो रहा है या नहीं। जैसे हम लोग यहाँ पे लाभार्थी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से जो डेटा है हम लोग को यहाँ पे ब्लैंक दिखाया जा रहा है। तो इससे हम लोगों को घबराना नहीं है। यहाँ पे हम लोगों को एक रिफ्रेश वाला ऑप्शन दिया गया है, इस रिफ्रेश वाले ऑप्शन का हमें यूज़ करना है। हम लोग इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी हमारा पोषण ट्रैकर ऐप में डाटा होगा वो यहाँ पे पुनः वापस आ जाएगा। यहाँ पे लाभार्थियों की संख्या शो होने लगेगी, ठीक है। अब यहाँ पे हम किसी एक कैटेगरी में आते हैं, जैसे कि प्रेग्नेंट वुमेन की कैटेगरी को ओपन करते हैं। उसके बाद यहाँ न्यू registration पे क्लिक करते हैं। जैसे ही न्यू registration पे क्लिक करेंगे तो हमारे पोषण ट्रैकर ऐप में नया लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करने के लिए जो ऑप्शन शो नहीं हो रहा था, जो यहाँ पे वाइट वाइट कलर जो है बैकग्राउंड शो हो रहा था, वो उसकी जो प्रॉब्लम है यहाँ पे सॉल्व हो चुकी है।
ये आप लोगों को जब रजिस्ट्रेशन करना होगा तब बार बार आप लोगों को ये समस्या देखने को मिल रही होगी। तो अभी क्या है कि अभी आप लोगों को इसी प्रकार से काम करना है। जब आप लोगों का यहाँ पे वाइट वाइट कलर का जो बैकग्राउंड है वो दिखने लगे तो आप लोग क्या करेंगे कि स्टोरेज को क्लियर करेंगे, फिर लाभार्थी का न्यू रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। और ये जो समस्या है आप लोगों की कि जब हम लोग यहाँ पे क्लियर डाटा और क्लियर कैचे कर देते हैं तब जाके हम लोगों का ये ऑप्शन जो है खुल के आ रहा है। तो अभी आप लोगों को इसी प्रकार से काम करना होगा। जब यहाँ पे न्यू अपडेट आ जाएगी तो ये आप लोगों की प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगी। इसके अलावा कोई भी तरीका नहीं है कि आप लोग का यहाँ पे परमानेंट जो है यहाँ पे सॉल्यूशन हो जाए। न्यू अपडेट आने के बाद ये समस्या जो है आप लोगों की ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और आज की ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी anganbadi सेविका बहनों का हमारे साथ इस वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।